हेलो फ्रेंड्स, आज हम class 10 science chapter 15 our environment start करेंगे। तो सबसे पहले Environment के बारे में जानते हैं, Environment होता क्या है। तो कोई भी पर्सन, एनिमल या प्लांट जिस भी सराउंडिंग में रहता है उसके आसपास की जो कंडीशन होती हैं उन्हें हम Environment कहते हैं। तो Environment क्या है? कोई भी पर्सन या एनिमल या प्लांट जहाँ पर रहता है उसके आसपास की सराउंडिंग्स, उसके आसपास की जो कंडीशन है वो Environment कहलाएगी। We have heard the word environment often being used on the television, in newspaper and by people around us. तो इसमें इंट्रोडक्टरी पार्ट में कहा गया है कि हमने जो वर्ड Environment है वो सुना होगा, या तो Environment का शब्द हमने टेलीविज़न पर सुना होगा, न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, या आसपास जो पीपल रहते हैं हमारे उनके द्वारा हमने ये Environment का वर्ड कभी ना कभी सुना होगा। Our elders tell us that the environment is not what it used to be earlier. Others say that we should work in a healthy environment. हमारे जो एल्डर्स हैं, बड़े हैं, उनको कहते हुए हमने सुना होगा कि जो Environment जैसा पहले था अब ऐसा Environment नहीं है। या फिर जो दूसरे पीपल हैं उनको कहते सुना होगा कि जो हमें, हमें जो है हेल्दी Environment में काम करना चाहिए, हमारे आसपास का जो Environment होना चाहिए वो हेल्दी होना चाहिए। And global summits involving the developed and developing countries are regularly held to discuss environmental issues. और ग्लोबल समिट्स होती हैं, ग्लोबल मीटिंग्स होती हैं जिनमें डेवलप्ड कंट्रीज़ और डेवलपिंग कंट्रीज़, यानी ऐसी कंट्रीज़ जो डेवलप्ड हैं जैसे कि अमेरिका हो गया, डेवलपिंग कंट्रीज़ जैसे कि इंडिया, तो ग्लोबल समिट्स होती हैं जो इन कंट्रीज़ के द्वारा उनमें भाग लिया जाता है। और ये जो ग्लोबल समिट्स होती हैं ये एनवायरमेंटल इश्यूज़ को डिस्कस करने के लिए की जाती हैं। In this chapter we shall be studying how various factors in the environment interact with each other and how we impact the environment. इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि जो अलग-अलग फैक्टर्स हैं वो Environment को किस तरीके से अफेक्ट करते हैं और अलग-अलग फैक्टर्स Environment में आपस में किस तरीके से इंटरेक्ट करते हैं, आपस में किस तरीके से जुड़े हुए हैं, साथ ही साथ ये फैक्टर्स Environment को किस तरीके से इफेक्ट करेंगे, ये सब चीज़ें इस चैप्टर में हमें पढ़नी है। In class 9th, we saw how different materials are cycled in the environment in separate biogeochemical cycles. और क्लास 9th में भी हमने पढ़ा था कि Environment में जो अलग-अलग मटेरियल्स हैं उनका एक साइकिल चलता रहता है। तो अलग-अलग मटेरियल्स का अपना एक सेपरेट साइकिल होता है जिनको हम बायोजियोकेमिकल साइकिल्स कहते हैं। In these cycles essential nutrients like nitrogen, carbon, oxygen and water are change from one form to another. तो जो ये साइकिल्स चलते रहते हैं इनमें इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो ज़रूरी हैं जैसे कि नाइट्रोजन, कार्बन, ऑक्सीजन और वाटर, ये एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट होते रहते हैं।
जैसे नाइट्रोजन है N2 की फॉर्म में, वो कभी नाइट्रस ऑक्साइड की एन एन ओ टू के रूप में होगा, कभी नाइट्रेट के रूप में होगा, एन ओ टू कभी नाइट्राइट यानी, और एन ओ थ्री कभी नाइट्रेट के रूप में होगा। तो इस तरीके से एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होते रहते हैं। We shall now see how human activities affect this cycles. अब हम देखेंगे कि जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं वो इन साइकिल्स को किस तरीके से अफेक्ट कर रही हैं। तो इसमें सबसे पहला topic है what happens when we add our waste to the environment. जब हम अपना वेस्ट यानी कूड़ा जो गार्बेज है उसको Environment में ऐड करते हैं तो Environment पर इसका क्या इफेक्ट पड़ता है ये हम देखेंगे। In our daily activities we generate a lot of material that are thrown away. हमारी जो दिन भर की एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें हम बहुत बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में वेस्ट मटेरियल को प्रोड्यूस करते हैं और जो ये वेस्ट मटेरियल होते हैं ये हम ऐसे ही फेंक देते हैं। What are some of these waste material? इनमें से कुछ वेस्ट मटेरियल क्या हैं? कुछ वेस्ट मटेरियल हमारे खाने के हो गए, कुछ वेस्ट मटेरियल हमारे जो पैकिंग होती है जिनसे हम बाजार से सामान लाते हैं, पॉलीथीन्स हो गई, ये वेस्ट मटेरियल है जिनको हम ऐसे ही फेंक देते हैं। What happens after we throw them away? अब इसमें क्वेश्चन पूछा गया जब हम वेस्ट मटेरियल को ऐसे ही फेंक देते हैं तो इसका Environment में क्या इफेक्ट पड़ता है। तो इसको समझने के लिए हम एक एक्टिविटी कर लेते हैं। एक्टिविटी 15.1 इंपॉर्टेंट तो नहीं एक्टिविटी लेकिन कर लेते हैं। इस एक्टिविटी में हमें क्या करना है, अपने होम से कुछ वेस्ट मटेरियल को कलेक्ट करना है और इन वेस्ट मटेरियल में क्या-क्या हो सकता है जो दिन भर वेस्ट, दिन भर में जो वेस्ट मटेरियल जनरेट हुए वो हो सकते हैं, जैसे कि किचन का वेस्ट हो गया, किचन के वेस्ट में स्पॉइल्ड फूड, वेजिटेबल के जो छिलके होते हैं पील्स, और यूज्ड टी लीव्स, चाय की पत्ती जो यूज़ कर ली गई हो, मिल्क के पैकेट हो सकते हैं और एम्प्टी कार्टन्स हो सकते हैं। और हमारे घरों में waste paper, empty medicine bottle, strips, bubble packs, ये सब वेस्ट मटेरियल हम अपने घरों से इकट्ठा कर सकते हैं। अब हमें इन वेस्ट मटेरियल को करना क्या है, स्कूल के गार्डन में या आसपास आपके जगह हो वहाँ पर एक खड्डा खोदना है और उस गड्ढे में आपको इनको दबा देना है, ब्यूराइड कर देना है। और अगर आपके पास स्पेस अवेलेबल ना हो तो इनको आप एक पुरानी बकेट में, फ्लावर पॉट में आप रख सकते हैं और उसको पंद्रह, पंद्रह सेंटीमीटर सोइल से लगभग उसको कवर कर सकते हैं। फिर इस मटेरियल को हमें मॉइस्ट रखना है और इसके जो है 15 डेज़ के इंटरवल में यानी 15 दिन के बाद इसको हमें क्या करना है, ऑब्जर्व करना है कि 15 दिन के बाद उसमें क्या हुआ। फिर इसमें जब हम इतनी एक्टिविटी कर लेंगे तो हमें उन मटेरियल्स को इनमें से छांटना है, सेलेक्ट करना है जो 15 दिन के बाद भी उनमें कोई भी बदलाव नहीं हुआ। जैसे 15 दिन पहले आपने उनके ऊपर मिट्टी डाली थी, 15 दिन के आप, बाद आप अगर निकालेंगे तो वो सब्सटेंस ऐसे ही निकलेंगे। ऐसे सब्सटेंस को अलग कर लेना है। फिर जो मटेरियल्स जिनमें जिनकी स्ट्रक्चर में चेंज हो गया समय के साथ साथ, उन सब्सटेंस को अलग कर लेना है।
फिर हमें देखना है जिन मटेरियल्स में चेंज आया, जिन सब्सटेंस में पंद्रह दिन के बाद चेंज आया, उनमें से कौन से सबसे ज़्यादा तेज़ी से चेंज आए और किन सब्सटेंस में सबसे कम तेज़ी से चेंज आया, यह आपको इसमें एक्टिविटी में देखना है। तो ये एक्टिविटी आप करके देख सकते हैं। We have seen in the chapter on life processes that the food we eat is digested by various enzymes in our body. हमने चैप्टर सिक्स पढ़ा था लाइफ प्रोसेसेस class 10 साइंस में ही, उसमें हमने देखा था कि जो फूड हम खाते हैं उसको हमारी बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट एंजाइम्स होते हैं जो उसको पचाने का काम करते हैं, डाइजेशन का काम करते हैं। Have you ever wondered why the same enzyme does not break down everything we eat? क्या आपने कभी सोचा है हमारी बॉडी में एक ही एंजाइम सारे के सारे खाने को क्यों नहीं डाइजेस्ट कर पाता? मतलब खाने को पचाने के लिए अलग-अलग एंजाइम्स की, डिफरेंट डिफरेंट एंजाइम्स की ज़रूरत क्यों पड़ती है? Enzymes are specific in their action. Specific enzyme are needed for the breakdown of a particular substance. इसका आंसर है कि जो एंजाइम्स होते हैं वो अपने एक्शन में स्पेसिफिक होते हैं। जो स्पेसिफिक एंजाइम्स होंगे वो एक पर्टिकुलर सब्सटेंस को ही तोड़ेंगे, बाकी किसी भी सब्सटेंस को वो तोड़ेंगे नहीं। जैसे कोई एंजाइम है वो प्रोटीन को डाइजेस्ट करना कराने का काम करेगा तो वो एंजाइम सिर्फ प्रोटीन को डाइजेस्ट कराएगा, वो फैट को डाइजेस्ट नहीं कराएगा। कोई एंजाइम है जो फैट पर एक्शन करता है तो वो फैट को डाइजेस्ट कराएगा, प्रोटीन को डाइजेस्ट नहीं कराएगा। तो क्या हुआ, जो एंजाइम्स है वो अपने एक्शन में यूनिक होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं। यानी एक पर, एक टाइप का जो एंजाइम्स हो, होगा वो सिर्फ एक ही पर्टिकुलर टाइप के सब्सटेंस पर अफेक्ट करेगा, दूसरे सब्सटेंस पर वो अपना एक्शन नहीं कर पाएगा। इसलिए हमारी बॉडी में खाने में कितनी चीज़ें होती हैं, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट, ये सब चीज़ें होती हैं। तो इनको तोड़ने के लिए, इनको डाइजेस्ट कराने के लिए अलग-अलग एंजाइम्स की आवश्यकता होती है। That is why we will not get any energy if we try to eat coal. इसी के कारण अगर हम कोयला खाना स्टार्ट कर देंगे, कोल खाना स्टार्ट कर देंगे, तो हमें कोई भी एनर्जी नहीं मिलेगी, क्योंकि कोयले पर एक्शन करने के लिए हमारे बॉडी में एंजाइम है ही नहीं। Because of this many human made materials like plastics will not be broken down by the action of bacteria और अदर सेप्रोफाइट। इसी के कारण बहुत सारी ह्यूमन मेड मटेरियल्स होते हैं, जैसे कि प्लास्टिक्स हो गई, जो पॉलीथीन हम स्टार्ट, अ, यूज़ करते हैं, तो उन पर कोई भी बैक्टीरिया कोई या कोई भी सेप्रोफाइट्स एक्शन नहीं कर पाते। इसी के कारण जो प्लास्टिक्स होती हैं वो Environment में, अ, डिग्रेड, Environment में नष्ट नहीं होती। उसका कारण क्या है कि Environment में ऐसे बैक्टीरिया, ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म मौजूद ही नहीं है जो प्लास्टिक पर क्या करें, अपना एक्शन करें और प्लास्टिक को नष्ट कर दें।
These materials will be acted upon by physical processes like heat and pressure, but under the ambient condition found in our environment these persist for a long time. तो ऐसे जो मटेरियल होते हैं जैसे कि प्लास्टिक्स, ये जो प्लास्टिक होती हैं इनको कुछ फिजिकल प्रोसेसेस होते हैं जैसे कि हीट और प्रेशर, यही इनको ख़त्म कर सकते हैं। हीट हो गया या इनको जला दें तभी तो इनको नष्ट किया जा सकता है। और जो Environment में जो कंडीशन पाई जाती है नॉर्मल कंडीशन, उन पर इन उन नॉर्मल कंडीशन का प्लास्टिक्स पर कोई भी इफेक्ट नहीं होता। इसी के कारण जो प्लास्टिक्स हैं वो Environment में बहुत ज़्यादा समय तक बची रहती हैं। Substances that are broken down by biological processes are said to be biodegradable. तो ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस वे सब्सटेंस होते हैं जिनको बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा तोड़ा जा सकता है, डिग्रेड किया जा सकता है। जैसे कि बायोलॉजिकल प्रोसेस में बैक्टीरिया आ गए, फंजाई आ गए, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या कर देते हैं, इन सब्सटेंस को नष्ट कर देते हैं। जैसे आपने देखा होगा केले का छिलका, केले का छिलका अगर आप ऐसे ही डाल दें तो धीरे-धीरे वो काला पड़ने लगता है और धीरे-धीरे खत्म होने लगता है। तो वो क्या है, बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस। यानी बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस का मतलब उन पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक्ट करते हैं और उनको खत्म कर देते हैं। How many of the substance you be read were biodegradable. तो एक्टिविटी आपने करी, उसमें से आपको बताएँ कितने सब्सटेंस आपने जो यूज़ किए थे वो बायोडिग्रेडेबल थे, वो आप देख सकते हैं। दबाने के बाद जो नष्ट हो गए वो बायोडिग्रेडेबल थे, जो नष्ट नहीं हुए वो नॉन बायोडिग्रेडेबल थे। Substances that are not broken down in this manner are said to be non biodegradable. तो जो सब्सटेंस बायोलॉजिकल प्रोसेस के द्वारा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा डिग्रेड नहीं होते, नष्ट नहीं होते, वो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस कहलाते हैं। जैसे कि प्लास्टिक, प्लास्टिक को आप कितने दिनों तक रखते हैं ऐसे ही बची रहती है, उन पर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक्ट नहीं कर पाता, उनको डिग्रेड नहीं कर पाता। These substance may be inert and simply persist in the environment for a long time और may harm the various members of the ecosystem. तो जो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस होते हैं ये इनर्ट होते हैं, ये किसी के साथ रिएक्शन, एनवायरमेंटल कंडीशन के साथ रिएक्शन नहीं करते। रिएक्शन करेंगे तो नष्ट होने का चांस होता है। तो नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस इनर्ट होते हैं, रिएक्शन नहीं करते और ये Environment में बहुत ज़्यादा समय के लिए बचे रहते हैं और Ecosystem के जो मेंबर्स हैं उनको भी ये अफेक्ट करते हैं। अब ये एक्टिविटी है, ये आप कर सकते हैं। इंटरनेट की सहायता से आप बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस आप छांट सकते हैं, फिर आप देख सकते हैं सिलेक्ट करने के बाद कि ये कितने दिनों तक बचे रह सकते हैं और क्या-क्या कंडीशन है जिनसे इनको नष्ट किया जा सकता है।
सेकंड Topic है ecosystem, what are its component. Ecosystem क्या है और इसके कंपोनेंट क्या-क्या हैं। All organism such as plants, animals, micro organism and human beings as well as the physical surrounding interact with each other and maintain a balance in nature. सभी ऑर्गेनिज्म जैसे कि प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म और ह्यूमन बीइंग्स, साथ ही साथ इन ऑर्गेनिज्म के आसपास का जो सराउंडिंग्स है, आसपास का जो एरिया है, वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं, जिससे कि नेचर में बैलेंस बना रहे। Plants, animals, micro organism, human beings और आसपास की जो सराउंडिंग्स होगी वो आपस में इंटरेक्ट करेंगी, जिससे कि क्या किया जा सके, नेचर में बैलेंस बनाया जा सके, मेंटेन किया जा सके। All the interacting organism in an area together with the no living constituent of the environment form an ecosystem. अब ये ecosystem की डेफिनेशन आ गई। किसी भी एरिया में जितनी इंटरेक्टिंग ऑर्गेनिज्म है और उस एरिया में जो नो लिविंग कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो आपस में क्या बनाती हैं, ecosystem को कॉन्स्टिट्यूएंट करती हैं। जैसे हमारे कोई हमारे आसपास का एरिया है, उसमें हम भी मौजूद हैं, एनिमल्स मौजूद हैं, प्लांट्स मौजूद हैं और, अ, नॉन लिविंग कॉन्स्टिट्यूएंट मौजूद हैं। मान लीजिए वहाँ पर पहाड़ मौजूद हैं, रॉक्स हैं और वहाँ की सोइल की सोइल कैसी है, वहाँ का टेम्परेचर कैसा है। तो ये सब जो फैक्टर्स हैं ये किसी एक पर्टिकुलर एरिया में जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो उस इंटरेक्शन को हम क्या कहते हैं, तो जो ये इंटरेक्ट करने वाली जो आपस में सब ये ऑर्गेनिज्म हैं ये क्या कहलाती हैं, ये ecosystem बनाती हैं। तो ecosystem क्या है, किसी भी एरिया की interacting organism, plants, animals, micro organism, human beings, साथ ही साथ उस एरिया के जो नो लिविंग कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं वो आपस में मिलकर क्या बनाएँगे, ecosystem बनाएँगे। उस पर्टिकुलर सिस्टम को हम क्या कहेंगे, ecosystem. Thus an ecosystem consists of biotic component comprising living organism and abiotic component comprising physical factor like temperature, rainfall, wind, soil and minerals. तो किसी भी एक ecosystem में बायोटिक कंपोनेंट भी आते हैं जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे, और उस ecosystem में अबायोटिक कंपोनेंट भी आएँगे जैसे कि नो लिविंग, जैसे कि temperature, rainfall, wind, soil and mineral. तो बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट किसी एक एरिया में क्या बनाते हैं, ecosystem को फॉर्म करते हैं। For example, if you visit a garden you will find different plant such as grasses, trees, flower bearing plants like rose, jasmine, sunflower. अगर एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप किसी एक गार्डन में जाए, बगीचे में जाए, तो उस गार्डन में आपको क्या-क्या दिखाई देगा, प्लांट्स दिखाई देंगे, वहाँ पर आपको ग्रास दिखाई देगा, बड़े-बड़े ट्रीज दिखाई देंगे और फ्लावरिंग प्लांट्स दिखाई देंगे जिसमें रोज़ भी होगा, जैस्मिन होगा, सनफ्लावर होंगे।
और उस गार्डन में आपको एनिमल्स भी दिखाई देंगे जैसे कि फ्रॉग्स, इंसेक्ट और birds. All this living organism interact with each other and their growth, reproduction and other activities are affected by the abiotic component of ecosystem. So a garden is an ecosystem. तो उस गार्डन में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं जो हमने ऊपर पढ़े, ये आपस में इंटरेक्ट करते हैं और इन इन लिविंग ऑर्गेनिज्म की जो ग्रोथ है और रिप्रोडक्शन है और जो दूसरी एक्टिविटीज़ हैं उन पर अबायोटिक कंपोनेंट, टेम्परेचर, रेनफॉल और विंड, ये भी उन पर इफेक्ट करते हैं। तो ये सारे मिलकर क्या बनाते हैं? Ecosystem बनाते हैं। तो गार्डन को हम क्या कहेंगे? Ecosystem कहेंगे, क्योंकि गार्डन वह पर्टिकुलर एरिया है जहां पर ये सब चीज़ें लिविंग और नॉन लिविंग आपस में इंटरेक्ट कर रही हैं। तो गार्डन भी क्या कहलाएगा? Ecosystem कहलाएगा। तो कोई भी ऐसी जगह जहां पर नॉन लिविंग और लिविंग आपस में इंटरेक्ट करती हैं नेचर में बैलेंस बनाने के लिए, तो वो Ecosystem कहलाता है। दूसरे टाइप के Ecosystem जैसे कि फॉरेस्ट, जंगल, जंगल का एक अपना Ecosystem है। जंगल के ऑर्गेनिज्म अपने अबायोटिक कंपोनेंट के साथ इंटरेक्ट करेंगे, बैलेंस मेंटेन करेंगे, तो फॉरेस्ट का अलग Ecosystem होगा, पॉन्ड्स का अलग सिस्टम होगा, तालाबों का, और जो लेक्स होती हैं, झील होती हैं, उनका एक अपना अलग Ecosystem होता है। These are natural ecosystem while gardens and crop fields are human made artificial ecosystem. Forest, pond और लेक्स ये क्या है? नेचुरल Ecosystem है, नेचर ने इनको खुद ब खुद बनाया है। जबकि जो बगीचे होते हैं, क्रॉप फील्ड्स होते हैं जहाँ पर हम क्रॉप्स उगाते हैं, ये ह्यूमन मेड Ecosystem है। बगीचे भी तो ह्यूमन बनाते हैं, तो ये artificial ecosystem कहलाते हैं। तो यहाँ पर एक्टिविटी दी गई है, इसमें क्या है, अगर आपको एक्वेरियम बनाना है जहाँ पर हम मछली रखते हैं, तो उस एक्वेरियम को बनाने के लिए आप क्या-क्या करेंगे यहाँ पर दिया गया है। तो एक्वेरियम बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? फिश चाहिए, और फिश के लिए एक फ्री स्पेस चाहिए जहाँ पर वो स्विमिंग कर सके। फ्री स्पेस लार्ज जार भी हो सकता है। साथ ही साथ आपको वाटर चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और फूड चाहिए। अगर हमें एक्वेरियम में ऑक्सीजन प्रोवाइड करानी है तो हम उसको ऑक्सीजन पंप के द्वारा, ऑक्सीजन पंप के द्वारा उसको प्रोवाइड करा सकते हैं। और फिश हम कहाँ से ले सकते हैं? मार्केट से खरीद सकते हैं। अगर जो हम एक्वेरियम बना रहे हैं उसमें हम कुछ एक्वेटिक प्लांट्स जो पानी में रहते हैं और एक्वेटिक एनिमल्स और डाल दें तो ये सेल्फ सस्टेनिंग सिस्टम हो जाएगा। एक्वेटिक प्लांट्स उसमें ऑक्सीजन भी प्रोड्यूस करते रहेंगे और साथ ही साथ वहाँ पर बाहर से ऑक्सीजन प्रोवाइड कराने की ज़रूरत नहीं होगी। तो जो एक्वेरियम होता है ये भी एग्जाम्पल है ह्यूमन मेड Ecosystem का, क्योंकि एक्वेरियम ह्यूमन के द्वारा ही बनाया जाता है जहाँ पर मछलियों को वो अपने घरों में सजावट के रूप में रखते हैं।
We have seen in earlier classes that organism can be grouped as producers, consumers and decomposers according to the manner in which they obtain their sustenance from the environment. हमने पिछली क्लासों में पढ़ा है कि जो ऑर्गेनिज्म है उनको तीन ग्रुप में बांटा जा सकता है, एक तो प्रोड्यूसर, दूसरा कंज्यूमर, तीसरा डिकम्पोजर्स। और इनको किन, किस, किस आधार पर इनको ग्रुप किया जाता है कि ये Environment से अपना भोजन किस तरीके से ले रहे हैं। जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो सनलाइट से अपना भोजन खुद बनाते हैं, जो कंज्यूमर्स हैं वो खाने के लिए प्रोड्यूसर्स पर डिपेंड होते हैं, और जो डिकम्पोजर्स हैं वो डेड लिविंग, अ, जो प्लांट्स, जो डेड प्लांट्स होते हैं या डेड एनिमल्स होते हैं उन पर खाने के लिए डिपेंड करते हैं। Let us recall what we have learned through the self sustaining ecosystem created by us above. तो अब हम देखते हैं कि हमने क्या पढ़ा, जो सेल्फ सस्टेनिंग Ecosystem हमने ऊपर बनाया, जो अपने आप भोजन भी बनाता है और अपने आप उसको, अ, उस भोजन जो बना रहे हैं ऑर्गेनिज्म, वो दूसरे जो ऑर्गेनिज्म है उनको भोजन भी प्रोवाइड करा रहे हैं। तो ये सेल्फ सस्टेनिंग Ecosystem, इसकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये हम देख लेते हैं। Which organism can make organic compound like sugar and starch from inorganic substance using the radiant energy of the sun in the presence of chlorophyll. तो इसमें क्वेश्चन पूछा, पूछा गया कि जो सन की जो रेडिएंट एनर्जी होती है, यानी सनलाइट में जो एनर्जी होती है, तो कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो सनलाइट का यूज करके क्लोरोफिल की प्रेजेंस में, अ, शुगर्स और स्टार्च जैसे सब्सटेंस बनाते हैं। तो सनलाइट का यूज करके इनऑर्गेनिक सब्सटेंस से ऑर्गेनिक सब्सटेंस कौन से ऑर्गेनिज्म बना रहे हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका आंसर है all green plant and certain blue green algae which can produce food by photosynthesis come under this category and are called the producers. ये प्रोड्यूसर की डेफिनेशन दी गई है। सभी ग्रीन प्लांट और कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी जो फोटोसिंथेसिस के द्वारा अपना भोजन खुद बना सकती हों वो कहलाते हैं प्रोड्यूसर्स। तो फोटोसिंथेसिस क्या है? फोटोसिंथेसिस वह रिएक्शन है जिसमें सनलाइट का यूज करके जो प्रोड्यूसर हैं वो अपना भोजन खुद बनाते हैं। तो सभी ग्रीन प्लांट और ब्लू ग्रीन एल्गी अपना फोटोसिंथेसिस का यूज करके जब अपना भोजन खुद प्रोड्यूस करते हैं तो ये प्लांट्स क्या कहलाते हैं? प्रोड्यूसर। तो प्रोड्यूसर में क्या क्या आ गए? ग्रीन प्लांट और कुछ blue green algae. Organism depend on the producer either directly और इनडायरेक्टली फॉर their sustenance. तो जो प्रोड्यूसर के अलावा जो दूसरे ऑर्गेनिज्म होते हैं वो खाने के लिए प्रोड्यूसर पर या तो डायरेक्टली डिपेंड करेंगे, यानी वो प्रोड्यूसर को या तो डायरेक्टली खा लेंगे या इनडायरेक्टली डिपेंड करते हैं। These organism which consume the food produced either directly from producer और indirectly by feeding on other consumer are the consumers. तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपने खाने के लिए प्रोड्यूसर पर डिपेंड करते हैं। या तो डायरेक्टली वो प्रोड्यूसर को खा लेंगे या इनडायरेक्टली वो दूसरे कंज्यूमर को खा लेंगे, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म हमारे कंज्यूमर कहलाते हैं। अब यहाँ पर दूसरे कंज्यूमर का मतलब क्या है, जैसे यहाँ पर हमारा प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट हमारा क्या है, प्रोड्यूसर। अब प्लांट को खाएगा ग्रास होपर, टिड्डा खाएगा, तो ग्रास होपर यहाँ क्या कहलाएगा, कंज्यूमर। अब ग्रास होपर को खाएगा फ्रॉग, तो फ्रॉग भी तो क्या कहलाएगा, फ्रॉग भी तो कंज्यूमर ही कहलाएगा। यहाँ पर जो ग्रास है वो प्राइमरी कंज्यूमर और जो फ्रॉग है वो सेकेंडरी कंज्यूमर कहलाएगा। तो प्लांट तो अपना खाना खुद बना रहा है, तो ये प्रोड्यूसर। जो ग्रास है वो डायरेक्टली प्लांट पर खाने के लिए डिपेंड कर रहे हैं, डायरेक्टली ग्रास क्या कर रहे हैं, प्लांट को खा रहे हैं, तो ये क्या कहलाएँगे, कंज्यूमर। ये भी कंज्यूमर कहलाएँगे। अब जो फ्रॉग है वो खाने के लिए ग्रास पर डिपेंड कर रहा है, तो मतलब ग्रास पर नहीं, ग्रास होपर पर डिपेंड कर रहा है। फ्रॉग किसे खा रहा है, ग्रास होपर को, तो फ्रॉग भी क्या कहलाएँगे, फ्रॉग भी कंज्यूमर कहलाएँगे। लेकिन जो फ्रॉग है वो इनडायरेक्टली प्लांट पर डिपेंड है। इनडायरेक्टली कैसे है, क्योंकि ग्रास होपर ने एनर्जी कहाँ से ली, प्लांट से। अब जो प्लांट की एनर्जी थी वो ग्रास होपर में चली गई। अब फ्रॉग खाएगा इस ग्रास, ग्रास होपर को, तो जो प्लांट की एनर्जी है वो इन, वो इनडायरेक्टली किस में चली गई, फ्रॉग, फ्रॉग में चली गई। तो ग्रास होपर डायरेक्टली डिपेंड करते हैं प्रोड्यूसर पर, फ्रॉग इनडायरेक्टली डिपेंड करते हैं। तो कंज्यूमर क्या है, कंज्यूमर वे ऑर्गेनिज्म है जो अपना खाना प्रोड्यूसर से ऑब्टेन करते हैं। Consumer can be classed variously as herbivores, carnivores, omnivores and parasite. अब जो कंज्यूमर है उनका भी क्लासिफिकेशन किया गया है। कंज्यूमर हर्बीवोर्स भी हो सकते हैं। हर्बीवोर का मतलब जो ग्रीन प्लांट्स खाते हैं, बस प्लांट्स खाएँगे। कार्निवोर्स क्या होंगे, जो मीट खाते हैं, सिर्फ मीट खाएँगे। और ओमनीवोर्स, ओमनीवोर्स का मतलब जो दोनों प्लांट्स भी खाएँगे और मीट को भी खाएँगे, तो ये ओमनीवोर्स कहलाते हैं। जैसे कि ह्यूमन बीइंग्स प्लांट भी खाते हैं और मीट भी खाते हैं। और पैरासाइट्स, और जो पैरासाइट्स होते हैं वे, वे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो होस्ट की बॉडी से चिपक कर या होस्ट की बॉडी के अंदर जाकर वहाँ से न्यूट्रिशन ऑब्टेन करते हैं। पैरासाइट क्या करेंगे, या तो होस्ट की बॉडी के अंदर चले जाएँगे उससे न्यूट्रिशन ऑब्टेन करेंगे, या होस्ट की बॉडी से चिपक जाएँगे उससे न्यूट्रिशन ऑब्टेन करेंगे। Can you give example for each of these categories of consumers? क्या आप हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स, ओमनीवोर्स इनके जो एग्जाम्पल दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हैं। हर्बीवोर्स क्या है, जैसे कि गाय, भैंस, काउ और बफेलो सिर्फ प्लांट खाते हैं। कार्निवोर्स क्या है, जैसे कि शेर मीट खाता है। Omnivores human beings. Parasites, parasites में आ गई जैसे कि लीच, जो लाइस होते हैं, जैसे कि हमारे जो सर में जुएं हो जाती हैं वो भी तो पैरासाइट हैं, हमारे सर पर चिपकी रहती हैं और हमारी बॉडी से न्यूट्रिशन ऑब्टेन करती रहती हैं।
Imagine the situation where you do not clean the aquarium and some fish and plant have died. अब अगर आपने एक्वेरियम बनाना, बनाया है तो एक ऐसी सिचुएशन उसमें आ सकती है जब आप अपने एक्वेरियम को साफ नहीं करेंगे और आपके एक्वेरियम में जो फिश है और प्लांट्स हैं वो गंदगी के कारण मर जाएँगे। Have you ever thought what happens when an organism dies? क्या आपने सोचा है कि जब भी कोई ऑर्गेनिज्म, प्लांट्स हो या एनिमल्स हो, वो मर जाता है तो उसके बाद उसकी बॉडी का होता क्या है? The micro organism comprising bacteria and fungi break down the dead remains and waste product of organism. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिसमें कि बैक्टीरिया और फंजाई आते हैं, ये क्या करते हैं, ये डेड प्लांट या डेड एनिमल्स को या कोई भी डेड ऑर्गेनिज्म है उसकी बॉडी को ब्रेक डाउन कर देते हैं, उसकी बॉडी को डिकम्पोज कर देते हैं। तो बैक्टीरिया और फंजाई क्या करेंगे, जो डेड प्लांट एनिमल है या डेड ऑर्गेनिज्म है उनकी बॉडी को डिकम्पोज कर देंगे, नष्ट कर देंगे। These micro organism are the decomposers as they break down the complex organic substance into simple inorganic substances that go into the soil and are used up once up more by the plant. तो ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो डेड प्लांट एनिमल्स को या डेड ऑर्गेनिज्म को डिकम्पोज कर रहे हैं वो कहलाते हैं डिकम्पोजर। तो डिकम्पोजर क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस को, प्लांट या एनिमल के अंदर जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस है उनको सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में तोड़ देते हैं। अब कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस को उन्होंने सिंपल में कन्वर्ट कर दिया, तो ये सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या होते हैं, सोइल के अंदर चले जाते हैं। सोइल के अंदर चला, चले जाने के बाद ये प्लांट्स के द्वारा दोबारा से यूज कर लेते हैं। What will happen to the garbage and dead animal and plant in their absence. अब जो ये मैंने ऊपर बताया इसका मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे हमारी बॉडी है उसमें कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस जैसे कि प्रोटीन, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स ये होते हैं। तो डिकम्पोजर क्या करेंगे, इन कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस को इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर देंगे, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट, अमोनिया में, वाटर में, इन सब में कन्वर्ट कर देते हैं। जो सोइल में जाते हैं फिर से उनको प्लांट यूज़ कर लेते हैं। फिर इसमें पूछा गया कि जो गार्बेज, गार्बेज कूड़ा हो गया, डेड एनिमल्स और डेड प्लांट्स होते हैं, उनका क्या होगा अगर जो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ये नहीं होंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर एब्सेंट हो तो इन गार्बेज, डेड एनिमल और प्लांट का क्या होगा। Will the natural replacement of the soil take place even if decomposer are not there. क्या सोइल का नेचुरल रिप्लेनिशमेंट हो जाएगा अगर डिकम्पोजर ना हो? सोइल को जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस डिकम्पोजर प्रोवाइड कराते हैं, क्या, अ, सोइल को वो फिर से मिल जाएँगे अगर डिकम्पोजर, डिकम्पोजर खत्म हो जाए? तो इसका आंसर है नहीं, नो। ऐसा क्यों? क्योंकि डिकम्पोजर ही क्या करते हैं, डेड एनिमल्स और प्लांट्स को इनऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर वो होंगे ही नहीं तो वो कन्वर्ट नहीं कर पाएँगे और सोइल को जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो नहीं मिल पाएँगे।
अब इसमें एक एक्टिविटी दी गई है कि एक्वेरियम बनाते समय क्या आपने ये ध्यान दिया था कि आपको एक्वेरियम में ऐसा ऑर्गेनिज्म नहीं डालना है जो दूसरे ऑर्गेनिज्म को खाता हो। फिर इसमें कहा गया है कि एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में आपको एक चेन बनानी है जिससे कि आपको पता लगे उसमें फूड चेन किस तरीके से होती है। जैसे कि एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में जो प्रोड्यूस होते हैं वो मेनली एल्गी होती हैं। प्रोड्यूसर्स एल्गी को खाएंगे, मान लीजिए एल्गी को मान लीजिए लार्वा खा रहे हैं, लार्वा किसी के भी हो सकते हैं, स्मॉल छोटी फिश के लार्वा, मॉस्किटो के लार्वा, और इन लार्वा को मान लीजिए जो फिशेज हैं वो खा रही हैं। तो इस तरीके से एक फूड चेन बनती है। ये जो एक आप सीक्वेंस देख रहे होंगे ये कहलाती है फूड चेन।